हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इन्फॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों J C Bose University of Science and Technology की तरफ से, जिसमें कि नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए आवेदन मांगे गए हैं। और आप अक्रॉस इंडिया कैंडिडेट, इंडिया की किसी भी स्टेट किसी भी जगह से आते हैं तो यहाँ पे आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए। यानी कि यहाँ पे पढ़ाना नहीं है बल्कि दूसरे स्टाफ की रिक्रूटमेंट है जिसमें कि आप सभी अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन मोड से। कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे जो है वो फॉर्म डाउनलोड करके कहाँ पे भेजना है, सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। आपको क्या करना है, शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखते हैं तो आपको परेशानी हो सकती है। डिटेल में हम लोग बात करते हैं, देखते हैं क्या क्या लिखा गया है नोटिफिकेशन में। उसके लिए हमें चलना होगा नोटिफिकेशन में। उससे पहले बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक है और ये एडवर्टाइजमेंट का लिंक है। यहाँ पे आने के लिए या डायरेक्ट जो है वो आपको डिटेल देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। टाइटल के ऊपर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा। शुरुआत में पहला लिंक, वहीं पे जो है आपको क्लिक करके डिटेल रीड करके अप्लाई जो है वो करना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बढ़ते दोस्तों नोटिफिकेशन की तरफ क्या क्या लिखा गया है, तो यहाँ पे J C Bose University Science and Technology, जिसकी लोकेशन रहेगी फरीदाबाद हरियाणा में, और रिजर्वेशन के बेनिफिट भी जो है वो हरियाणा स्टेट के कैंडिडेट को जो है वो मिल सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अठारह दो लास्ट डेट रखी गई है, आपकी एप्लीकेशन अठारह फरवरी तक वहाँ तक पहुँच जानी चाहिए स्पीड पोस्ट के थ्रू। तो आगे बढ़े तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले वैकेंसीज की बात कर लेते हैं। तो Lab Assistant के लिए तीन वैकेंसीज है, क्लर्क के लिए सात है, जूनियर Stenographer के लिए तीन है, स्टोर कीपर के लिए एक है, और उसके अलावा टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए चार वैकेंसीज है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी हम लोग मेन फोकस करेंगे ये जो नॉन टीचिंग स्टाफ की है, store keeper, junior stenographer, clerk और Lab Assistant के लिए वैकेंसीज भी यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा है। बाकी टेक्नीशियन में यहाँ पे जो है वो रिक्रूटमेंट में एक्सपीरियंस भी मांगा है। तो यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हज़ार रुपये की फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी अगर आप जनरल ओबीसी से आते हैं, और अट्ठाईस सौ रुपये की एससी एसटी वालों को। और अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं और हरियाणा स्टेट से आते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये की फ़ीस जो है वो डिमांड ड्राफ्ट के रूप में जो है वो सबमिट करनी पड़ेगी अपनी एप्लीकेशन के साथ। डिमांड ड्राफ्ट बनाना जो कि आपको फेवर में रखना है registrar J C Bose University of Science and Technology YMCA Faridabad में, और पेबल भी रखना है फरीदाबाद में। उसकी डिटेल यहाँ पे दी गई है, आके रीड करिएगा, आपको परेशानी नहीं होगी। अठारह से लेके जो है वो 42 ईयर तक एज का क्राइटेरिया रखा गया। आपकी एज अठारह से कम और 42 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो एज रिलैक्सेशन होगी वो एज एज पर जो स्टेट गवर्नमेंट होगी, यानी कि सिर्फ और सिर्फ हरियाणा स्टेट के कैंडिडेट को ही मिलेगी। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो जूनियर स्केल Stenographer की पोस्ट है सबसे पहले, जिसमें कि आपको ग्रेड पे मिलेगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड का, ट्वेंटी थाउजेंड तक सैलरी जो है वो मिल सकती है। साथ में ग्रेड पे सैलरी अच्छी खासी आपको मिलेगी। बैचलर डिग्री कर रखी है फिफ्टी परसेंट के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इंग्लिश शॉर्ट हैंड में आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो एटी वर्ड पर मिनट की जो है वो होनी चाहिए। बाकी जो लोग स्टेनोग्राफी करते हैं उनको इन सारी चीज़ों की जानकारी होती है, अगर आपको नहीं आती है तो आपको ये सारी चीज़ें पता फिलहाल नहीं चलेगी। हिंदी या संस्कृत लैंग्वेज आपने टेंथ तक पढ़ी होनी चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हो, और कंप्यूटर चलाना आपको आना चाहिए। क्लर्क की पोस्ट के लिए भी यहाँ पे सेम सैलरी के साथ उन्नीस सौ रुपये का ग्रेड पे जो है वो रहने वाला है। और यहाँ पे बैचलर डिग्री कर रखी है किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, या आपने डिप्लोमा कर रखा है मॉडर्न ऑफिस प्रैक्टिस का। अगर नहीं है तो सिंपल ग्रेजुएशन के साथ आवेदन कर सकते हैं। टाइपिंग स्पीड ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थर्टी वर्ड पर मिनट की इंग्लिश में जो है वो होनी चाहिए। नॉलेज आपको हिंदी की जो है वो दसवीं तक अगर आपने पढ़ी है तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Lab Assistant के लिए यहाँ पे ग्रेड पे सेम रहेगा उन्नीस सौ रुपये का। साथ में बीएससी कर रखी है आपने या तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी का, किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको जो है वो एक टेस्ट पास करना पड़ेगा उनकी तरफ से। हिंदी और संस्कृत अगर आपने दोनों में से एक लैंग्वेज टेंथ तक पढ़ी है तो आप इसमें भी एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सिटीजन होने चाहिए आप इंडिया के, और आपको नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशन की, चाहे आप किसी भी पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं। अगर है तो ये जॉब आपके काम की हो सकती है। उसके अलावा दोस्तों अभी बात करते हैं एप्लीकेशन आपको भेजनी कहाँ पे है। आपको आपके एप्लीकेशन फॉर्म लेना है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे दोस्तों उस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है। फिल करने के बाद आपको सेंड कर देना है। यह एड्रेस दिया गया है फरीदाबाद का, स्पीड पोस्ट के थ्रू, या अठारह जो माफ़ कीजिएगा अठारह दो दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले आपको स्पीड पोस्ट के थ्रू जो है वो भेज देना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज भी लगा सकते हैं, हालांकि यहाँ पे नहीं लिखा गया, आप चाहे तो लगा सकते हैं। बाकी पोस्टल डिले हो जाता है तो उसमें जो है आपकी एप्लीकेशन रद्द हो सकती है, तो जितनी जल्दी हो सके आपको जो है वो भेजनी पड़ेगी। और एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो वन थाउजेंड की है, बाकी एस सी एस टी के लिए ढाई सौ रुपये की है। तो आप ये देख लीजिएगा कि आप जो अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैच करता है या नहीं करता है, क्योंकि रिफंड तो होगी नहीं फीस, तो फीस भी बेकार हो सकती है, इसीलिए सोच समझ के इसमें जो है आवेदन करिएगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू फीस पे करनी, जिसके बारे में शुरुआत में मैं बता चुका हूँ। बात करें दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पे store keeper, technician, junior steno, clerk, lab assistant के लिए यहाँ पे रिटन टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा और जिन लोगों का टाइपिंग स्पीड टेस्ट होना उनका स्किल टेस्ट भी जो है वो लिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे जो है नहीं होने वाली है, ऐसा यहाँ पे जो है वो लिखा गया है। बाकी फ्रेशर हैं, एक्सपीरियंसड हैं, बिल्कुल आप एलिजिबल हैं, अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों रिटन टेस्ट का 70 मार्क्स मिलेंगे अगर आप क्लर्क की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट 20 मार्क्स का जो है वो होने वाला है। बाकी इंजीनियरिंग अगर माफ़ कीजिएगा एक्सपीरियंस आपने ले रखा है तो भी आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आपको जो है वो थोड़ा बेनिफिट मिल सकता है, पाँच छः पॉइंट आपको मिल सकते हैं। बाकी हर एक पोस्ट के लिए अलग क्राइटेरिया रखा गया सिलेबस का, आप आके रीड करिएगा, आपको बहुत सारी चीज़ों का पता चल जाएगा। तो ये जानकारी दी गई दोस्तों उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। अगर आप एलिजिबल होते हैं तो J C Bose यूनिवर्सिटी में जो है आप अप्लाई कर सकते हैं नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। अच्छी रिक्रूटमेंट है, हालांकि फ़ीस थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन देख लीजिए अगर आपको अप्लाई करना है। बाकी अगर आपको नहीं करना है तो आपको हमारे चैनल पे और वीडियोस मिल जाएंगी। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आने वाली बहुत सारी ऐसी रिक्रूटमेंट है जिनकी जानकारी आपसे मिस हो सकती है। तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको टाइम पर इंफॉर्मेशन मिल जाए। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।